हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने iQOO Z9 Android mobile phone में अगर आपके मोबाइल फ़ोन में वीडियो call karne पे अगर screen off Ho jaati hai तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फ़ोन में वीडियो call karne पर अगर screen off Ho jaati hai बार बार, तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करना है, ठीक है। अगला काम ये करना है, आपके फ़ोन में फाइल का ऐप है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में सबसे ऊपर सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। इस वाले पेज में आपको नीचे की साइड आना है। यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम, इसे टैप करना है एंड्रॉइड सिस्टम पे, ठीक है। अब देखिए, इस वाले पेज में आपको अगले पेज में सबसे नीचे ये ऑप्शन मिलता है स्टोरेज एंड कैच का। स्टोरेज एंड कैच पे टैप करना है। इसके अंदर आपको क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाता है, ठीक है। अब देखिए, अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फोन के जो कॉलिंग का ऐप है ना, इसे उंगली से दबा के रखना है। आपका एक छोटा सा पेज आएगा, इसमें ऐप इन्फो लिखा हुआ है ना, ऐप इन्फो पे टैप करना है। इसके अंदर भी आपको स्टोरेज एंड कैच पे यहाँ पे टैप करना है। यहाँ पर आपको इसे क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपका कैच के सामने डेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए, अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिस्टम अपडेट आपको लिखना है। आपको नीचे ना सिस्टम अपडेट का ये ऑप्शन शो हो जाता है, इसे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए, अगला काम करना क्या है, मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर आपको ये सर्च आइकन पे टैप करना है, ठीक है। अब यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे ना ये ऑप्शन मिलेगा erase all data factory reset, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको इस सेटिंग में लाएगा। Erase all data factory reset पे टैप करेंगे तो अगले पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फ़ोन में वीडियो call karne पे इसकी स्क्रीन जो ऑफ हो जाती है ना, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए पहले, ठीक है। और या तो अपने फ़ोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए अपने फ़ोन में। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।